Hey guys, मेरा नाम है Virendra Singh. Welcome to the Smart Learning Academy. इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको बता दूं कि हम कई सारे क्रैश कोर्सेज आपके लिए लेके आते रहते हैं। अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं CSIR, DBT, GATE, ICMR, ICAR, any life science examination, तो जुड़िए हमारे साथ और इस यूट्यूब चैनल पर देखते रहिए कई सारे क्रैश कोर्स और कई सारे डिटेल कोर्स के video in a very interactive, very smart and very unique way. अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा इस चैनल को। बाकी इस वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपके कॉन्सेप्ट जो है वो बूस्ट हो सके। So let's change the way of learning and welcome to the Smart Learning Academy. Let's start the video.
Technology होता है, ठीक है। नाउ देखने की कोशिश करिएगा कि इस क्लास में मैं डिस्कस करने वाला हूँ रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में डिस्कस करेंगे तो किसी भी डीएनए को जब हम रिकम्बाइन करते हैं, किसी भी डीएनए को जब हम रिकम्बाइन करेंगे, जब दो अलग अलग सोर्सेज के डीएनए रिकम्बाइन करेंगे तो उसी पर्टिकुलर पार्ट को हम डिस्कस करते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी को हम लर्न करते हैं Gene Cloning, या इसको बोलते हैं Gene Cloning. यहां से हम पार्ट डिस्कस करने की कोशिश करेंगे और ऑलमोस्ट एवरी टॉपिक को टच। क्लोनिंग जैसे कि क्लोन करना, क्लोनिंग की बात करते हैं, that is what the replica. Cloning का क्या मतलब होता है जी? रिप्लिका होता है। क्लोनिंग के बारे में अगर बात करें तो रिप्लिका कॉपी, क्लोन करना, क्लोन का मतलब होता है रिप्लिका कॉपी। किसकी रिप्लिका कॉपी बना रहे हैं? किसकी रिप्लिका कॉपी बना रहे हैं जी? जीन की बना रहे हैं। किसकी रिप्लिका कॉपी बनाएंगे आप? जीन की रिप्लिका कॉपी बनाएंगे, जीन की रिप्लिका कॉपी बनाएंगे। जीन जो होगा, एक जीन क्या होता है? जीन होता है एक functional form of a particular जो डीएनए सीक्वेंस होता है, जो कि एक पर्टिकुलर एमआरएनए और उसमें प्रोटीन में कन्वर्ट होता है। तो ये जीन क्लोन कैसे करता है? इन वीवो या जो नेचुरल प्रोसेस होता है जीन को क्लोन करने का, the natural process to clone the gene that is the replication. Natural process जो होता है वो रिप्लिकेशन होता है। रिप्लिकेशन जो होता है नेचुरल प्रोसेस होता है किस चीज को क्लोन करने का? कॉपी बनाने का। रिप्लिका कॉपी किससे बनता है? नेचुरल सिस्टम में रिप्लिकेशन से बनता है। इसी रिप्लिकेशन को हम या तो दो तरीके से यूज करते हैं, या तो सेल बेस्ड। सेल बेस्ड में हम किसी पर्टिकुलर सेल को यूज करेंगे, मतलब हम इन वीवो मशीनरी ही यूज करेंगे, उस सेल के अंदर की मशीनरी यूज करेंगे जो ऑलरेडी चल रहा है। डीएनए आपने सेल को दे दिया, एक सेल को डीएनए पहुंचा दिया, ये सेल के पास डीएनए जाएगा और ये यहां से रिप्लिकेट करके कॉपी बना के आपको दे देगा। That is what the cell based gene cloning. And एक होता है cell free gene cloning. Cell free gene cloning के ऊपर जब मैं बात करता हूं तो यहाँ पे क्या हो जाता है जी, सेल फ्री जीन क्लोनिंग में जब हम इसको सेल फ्री जीन क्लोनिंग करते हैं तो इन विट्रो, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, इन विट्रो होता है, उसको सेल के आउटसाइड, सेल के बाहर जो होता है इसको रिप्लिकेट करते हैं एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में, वो सारे सर्कमस्टेंसेस प्रोवाइड करके जो कि सेल फ्री क्लोनिंग के लिए रिक्वायर्ड होते हैं, हम सेल फ्री क्लोनिंग करते हैं। Cell based and cell free cloning. Now what is the requirement of the cell based cloning? पहले हम डिस्कस करेंगे सेल बेस्ड क्लोनिंग के बारे में। सेल बेस्ड क्लोनिंग के रिक्वायरमेंट्स क्या होते हैं जी? रिक्वायरमेंट्स होते हैं जीन ऑफ इंटरेस्ट। रिक्वायरमेंट क्या होता है, जैसे कि जीन ऑफ इंटरेस्ट होता है। जीन ऑफ इंटरेस्ट जो होता है वो आपके रिक्वायरमेंट्स होते हैं जो कि सेल क्लोनिंग का। Gene of interest चाहिए आपको जिसको क्लोन करना है, ठीक है। उसके बाद चाहिए व्हीकल, जिसको वेक्टर बोलते हैं, व्हीकल वेक्टर चाहिए आपको, ठीक है। यहाँ पे क्या चाहिए, वेक्टर चाहिए। वेक्टर में क्या होता है, वेक्टर की कुछ प्रॉपर्टी होती है जैसे कि ओराई के अलावा जैसे multiple cloning site, multiple cloning site, unique restriction site. Multiple cloning site का मतलब है different different restriction enzyme. Multiple के बारे में अगर मैं बात करूं, so what is the meaning of multiple cloning site का मतलब है site for different different site for many restriction enzyme, ठीक है। अलग अलग रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए साइट्स होना चाहिए, नहीं कि सिर्फ एक ही रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए है, अलग अलग रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के लिए। लेकिन जो साइट अवेलेबल होनी चाहिए वो सिर्फ एक होनी चाहिए। अगर इको R1 की साइट है तो वो एक होना चाहिए, BAM H1 की साइट है तो एक होना चाहिए, हिंद 3 की साइट है तो एक होना चाहिए। अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का साइट जो होना चाहिए, only one site for a particular enzyme, that is the unique restriction site. Markers होने चाहिए आपके पास, मार्कर्स आपके सेलेक्टेबल भी होते हैं और स्क्रीनेबल भी होते हैं। सेलेक्टेबल और स्क्रीनेबल मार्कर हम डिस्कस करेंगे। ये थे वेक्टर के कुछ प्रॉपर्टीज। उसके अलावा सूटेबल होस्ट चाहिए जिसमें कि आप इस वेक्टर को इंसर्ट करा सको। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम एंड लाइगेज चाहिए, कट करके जोड़ने वाले काम के लिए रिस्ट्रिक्शन एंजाइम एंड लाइगेज चाहिए, एंड डीएनए डिलीवरी मेथड चाहिए। आपके पास क्या चाहिए, DNA delivery method. DNA delivery method आपको यहाँ पे चाहिए फॉर। क्लियर है, बेसिक समझ में आया, gene of interest, vehicle, suitable host, restriction enzyme and ligase, DNA delivery method. कितने ऐसे लोग हैं जो कि ये क्लास स्पेशल क्लास में नहीं देखे थे, तो आप लोग प्लीज स्पेसिफिकली बताते रहिएगा कि मैं समझ में आ रहा है जो बता रहा हूं या नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है, क्योंकि जो समझ में आना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ग्रेट। <clears throat> तो आप लोग क्यों नहीं देखते हो जी? विवेक, प्रशांत, महेश, कल्याणी, दिव्या, क्यों नहीं देखते हैं? देखा करिए स्पेशल क्लासेस। आपको फिर से मैं बता दूं, जो लोग नहीं देखते, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे मेरी स्पेशल क्लासेस चलती हैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। आप फिर से अभी मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे आने वाला है, उसमें भी कुछ टॉपिक्स डिस्कस करने वाला हूं मैं, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि बायोकेमिस्ट्री और आरडीटी के ही होंगे, तो आप उनको जो इनरोल करके देख लिया करिए, आपके लिए एज ए वो कहते हैं ना बेटर रिवीजन का काम करेगा, ठीक है। सो कनेक्ट होने में रजिस्टर कर लीजिए। चलिए मैं बता दूंगा कैसे कनेक्ट करना है जी। सो पहला स्टेप जो होता है, पहला स्टेप होता है किसी भी जीन क्लोनिंग का, the first step is to create the recombinant DNA. क्या होता है? Construction of recombinant DNA. पहला जो स्टेप होता है that is what the construction of recombinant DNA. Construction of recombinant DNA के बारे में बात करता हूं। Construction of recombinant DNA, construction of recombinant DNA के लिए अब मैं यहां पे बात करूं कि सोर्स आपका क्या है, सोर्स होना चाहिए जहां से आप डीएनए ले रहे हैं। डीएनए आइसोलेट किया, आइसोलेट करने के बाद क्या करेंगे, इसको रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से डाइजेस्ट करेंगे, जिसका नेचर होता है इंडोन्यूक्लिएज। इंडोन्यूक्लिएज नेचर का होता है, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो होता है इंडोन्यूक्लिएज नेचर का होता है, ठीक है। नाउ अगर मैं बात करूं कि जैसे मान लीजिए हमने क्या किया यहाँ पे as for example Eco R1 ले लिया, इको R1 ले लिया। अब जो वेक्टर होता है, उसको भी same Eco R1, same restriction enzyme, कभी भी डिफरेंट नहीं करते, अदरवाइज लाइगेशन में प्रॉब्लम होता है। अगर हम जिस पर्टिकुलर एंजाइम से सेम अगर हम डीएनए को ट्रीट करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं, सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से वेक्टर को भी ट्रीट करना होता है। जिस एंजाइम से डीएनए को ट्रीट किया जाता है उसी एंजाइम से वेक्टर को ट्रीट किया जाता है। जब दोनों को ट्रीट करेंगे तो दोनों स्टिकी इंडेड कट होंगे। ये कट हुआ क्या वेक्टर, ये कट हुआ स्टिकी इंडेड, इसको अब इसमें लाइगेट कराना है। तो there are two possibilities, दो पॉसिबिलिटी बनते हैं कि वेक्टर रीलाइगेट कर जाए। ये जो वेक्टर है आपस में ये एंड जो है, ये वाला एंड ये इस एंड से लाइगेट कर जाए, ये दोनों एंड एक दूसरे के एंड से लाइगेट कर जाएंगे, तो जिसको बोलते हैं रीलाइगेशन, that is vector आपका रीलाइगेट कर जाएगा। तो इस पर्टिकुलर वेक्टर को बोलते हैं नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए, इस वेक्टर को बोलते हैं नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए। और जब वहां पे जीन ऑफ इंटरेस्ट जो होता है आपका, जीन ऑफ इंटरेस्ट या ये लाइगेट कर रहा है, यहाँ पे जीन ऑफ इंटरेस्ट आ गया, तो इसको बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए। इस लाइगेशन के प्रोसेस को कहते हैं कि लेके जाता है एक एंजाइम जिसको बोलते हैं लाइगेज। लाइगेज जो होता है इस लाइगेशन के प्रोसेस में इन्वॉल्व होता है। Is it clear? So this is the first step, that is the construction of recombinant DNA. ठीक है, construction of recombinant DNA, DNA लिया, वेक्टर लिया, दोनों को सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से डाइजेस्ट किया, लाइगेट करा दिया, या तो वेक्टर खुद लाइगेट हो जाएगा या जीन ऑफ इंटरेस्ट से लाइगेशन हो जाएगा। Now second step that is the important for the gene cloning is known as the transformation. The second step is known as the gene cloning transformation. आपने पढ़ा होगा ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है कि डीएनए बैक्टीरिया किसी भी फॉरेन प्रोसेस को, फॉरेन डीएनए या फॉरेन न्यूक्लिक एसिड को अपटेक कर लेता है। The process of uptake of the foreign DNA material. Transformation क्या होता है? ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में अगर बात करें कि the process of uptake of DNA, ठीक है, the process of uptake of DNA, DNA के अपटेक प्रोसेस बाय बैक्टीरिया या by E coli is known as transformation. ये जो डीएनए अपटेक करता है आउटसाइड उसको ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। तो अब क्या करेंगे, uptake of the DNA. Now natural process होता है। अब आपके पास दो डीएनए हैं, देखिएगा, recombinant DNA, non recombinant DNA. अगर ये रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट जिस भी स्ट्रेन में चले गए उनको बोलेंगे ट्रांसफॉर्म्ड सेल। क्या बोलेंगे उनको? उनको बोलेंगे ट्रांसफॉर्म्ड सेल। जिस भी आपके ट्रांसफॉर्म्ड सेल का मतलब है फॉरेन डीएनए उनके ई कोलाई सेल्स के अंदर चला गया है, ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स बोलेंगे, चाहे वो रिकॉम्बिनेंट हो चाहे नॉन रिकॉम्बिनेंट हो, वो ट्रांसफॉर्म्ड हो जाएंगे क्योंकि उनको फॉरेन डीएनए को अपटेक कर लिया है। अगर मैं आपसे बात करता हूं कि जो बैक्टीरिया या जो ई कोलाई सेल्स, ये सब क्या है, ये ई कोलाई सेल्स ही तो हैं। अगर जो ई कोलाई सेल्स कोई भी डीएनए को अपटेक नहीं किया, यहाँ पे नो डीएनए क्या है, कोई भी डीएनए नहीं है, नो डीएनए अपटेक। जब कोई भी डीएनए अपटेक नहीं हुआ तो ये क्या है, नॉन ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स हो जाएगा। इसको बोलते हैं नॉन ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स। ये क्या है, नॉन ट्रांसफॉर्म्ड सेल हो जाएगा। This is the second process, transformation. जो हमने डीएनए कंस्ट्रक्ट किया उसको ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं अपने होस्ट सेल में, उस प्रोसेस के बाद या तो आपको ट्रांसफॉर्म्ड सेल मिलेंगे या नॉन ट्रांसफॉर्म्ड सेल मिलेंगे। यहां तक क्लियर है जी? यहां तक क्लियर है? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। The third step known as the selection. जो तीसरा स्टेप आएगा that is the selection process. Selection process आता है। सिलेक्शन प्रोसेस का मतलब होता है कि सिलेक्शन जो होता है, selection is a process for transformation cell identification, या कहते हैं कि ये ट्रांसफॉर्म्ड वर्सेस, कहते हैं ना ट्रांसफॉर्म्ड वर्सेस नॉन ट्रांसफॉर्म्ड को अलग करता है। ट्रांसफॉर्म्ड वर्सेस नॉन ट्रांसफॉर्म्ड, यही इसका प्रोसेस होता है। Transformed versus non transformed, transformed versus non transformed होता है कि ट्रांसफॉर्म्ड को अलग करेगा, नॉन ट्रांसफॉर्म्ड को अलग करेगा। कैसे करेगा? एंटीबायोटिक मार्कर्स, या इसको बोलते हैं सेलेक्टेबल मार्कर। इसी को क्या बोलते हैं? सेलेक्टेबल मार्कर। एंटीबायोटिक मार्कर या सेलेक्टेबल मार्कर के बेसिस पे करता है। देखिएगा आपके वेक्टर पे सेलेक्टेबल मार्कर के तौर पे अगर मैं बात करता हूं, एक क्या था, tetracycline resistance gene. Tetracycline resistance gene था जो कि आपके वेक्टर में था। जब वेक्टर में था तो ये नॉन रिकॉम्बिनेंट वाले पार्ट में भी आएगा और ये रिकॉम्बिनेंट वाले पार्ट में भी आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? क्योंकि वेक्टर में है तो जहां पे जीन ऑफ इंटरेस्ट हो तो भी आएगा, नहीं भी है तो भी आएगा, क्योंकि वेक्टर आया है। जहां जहां पे वेक्टर गया हुआ है, जहां जहां पे वेक्टर गया हुआ है, वो वेक्टर जो है टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन लेके रखेगा। लेकिन इस पर्टिकुलर पार्ट में ये देखिए, ये दोनों क्या थे, ये दोनों नॉन ट्रांसफॉर्म थे, ये दोनों ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स थे, ये दोनों ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स थे और ये जो था नॉन ट्रांसफॉर्म्ड था जिसके पास कोई वेक्टर नहीं आया। जब वेक्टर नहीं आया तो ये टेट्रासाइक्लिन सेंसिटिव हो गया। क्या हो गया? एस का मतलब है सेंसिटिव। जब सेंसिटिव हो गया, इनको हम प्लेटिंग किए टेट्रासाइक्लिन पॉजिटिव मीडियम में, टेट्रासाइक्लिन के प्रेजेंट मीडियम में आपने इसको प्लेटिंग किया तो ये जो आपका सेंसिटिव है वो मर जाएगा, उसकी डेथ हो जाने वाली, it will die. And जो ये ट्रांसफॉर्म्ड है जिसके पास टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है वो सर्वाइव करेंगे, यानी ट्रांसफॉर्म्ड सेल्स जो है वो सर्वाइव कर गए। क्लियर है जी? ट्रांसफॉर्म्ड सेल जो होंगे वही सर्वाइव करेंगे, the only transformed cell will survive. तो सिलेक्शन क्या प्रोसेस है? सिलेक्शन ट्रांसफॉर्म्ड जो है ट्रांसफॉर्म्ड को अलग कर रहा है नॉन ट्रांसफॉर्म्ड से। सिलेक्शन जो है ट्रांसफॉर्म्ड को अलग कर रहा है नॉन ट्रांसफॉर्म्ड से। Now the fourth process is the screening. The fourth process is screening. Screening जो होता है ये रिकॉम्बिनेंट वर्सेस नॉन रिकॉम्बिनेंट होता है। अगर इसके बारे में बात करेंगे that is what, ये रिकॉम्बिनेंट, ये क्या है, ये रिकॉम्बिनेंट वर्सेस, ये रिकॉम्बिनेंट वर्सेस नॉन रिकॉम्बिनेंट होता है। ट्रांसफॉर्म्ड में आपके दो पार्ट थे, ट्रांसफॉर्म्ड में आपके दो पार्ट थे, रिकॉम्बिनेंट एंड नॉन रिकॉम्बिनेंट। एक नॉन रिकॉम्बिनेंट था, एक रिकॉम्बिनेंट था जिसके पास फॉरेन जीन हुआ करता था। अब जो इसको स्क्रीन करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, लैकजेड, कुछ स्क्रीनेबल मार्कर या जीएफपी या ल्यूसीफेरिज, ये कुछ स्क्रीनेबल मार्कर है। ये कौन से मार्कर है? स्क्रीनेबल मार्कर है। ये स्क्रीनेबल मार्कर है जिसकी वजह से हम स्क्रीन करते हैं। इसका भी मैं फंक्शन बताऊंगा, जैसे कि ब्लू व्हाइट स्क्रीनिंग करके रिकॉम्बिनेंट स्ट्रेन को बना दिया आपने, स्क्रीन कर लिया नॉन रिकॉम्बिनेंट से। सो ये आपका स्क्रीनिंग प्रोसेस है। समझ में आया जी? स्क्रीनिंग कर लिया आपने रिकॉम्बिनेंट स्ट्रेन को, फाइनली क्या कर लिया, रिकॉम्बिनेंट स्ट्रेन को फाइनली आइसोलेट कर लिया, स्क्रीन कर लिया, ठीक है। ये अब इसके करने के बाद अब fifth step, that is the last step, that is the amplification. उसको क्या करोगे आप, इस रिकॉम्बिनेंट स्ट्रेन को मीडिया में ग्रो कराओगे, कल्चर मीडिया में ग्रो कराओगे, ये सेल डुप्लीकेट करेगा, जितना सेल डुप्लीकेट करेगा उतना ही नंबर कहते हैं कि 1 से 2 बनेगा, 2 से 4 बनेगा, 4 से 8 बनेगा। जो काइनेटिक्स होती है n is equal to N naught into 2 to power n होती है, जितने जनरेशन के बाद उतने आपके डीएनए मिलते चले जाएंगे। So this is what the amplification process is. Is it clear? Great. चलिए, सो यहाँ पे क्लियर है। एज ए रिवीजन बॉक्स पे लेके चलता हूं मैं, समझने की कोशिश करिएगा हमने किस 5 प्रोसेस को पढ़ने की कोशिश करी है। Revision box for you, that is first we have discussed the construction of recombinant DNA. Construction of recombinant DNA हमने किया। यहाँ पे आपको रिकॉम्बिनेंट भी मिलते हैं और नॉन रिकॉम्बिनेंट भी मिलता है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए भी मिलता है और नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए भी मिलता है। नाउ अब नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए और रिकॉम्बिनेंट डीएनए में उसके बाद हम इसको ट्रांसफॉर्म कराते हैं। The second step is transformation, जिसमें कि uptake of the foreign DNA by the host, foreign DNA का अपटेक होता है। The third process is the selection, जो कि ट्रांसफॉर्म्ड सेलेक्ट करता है नॉन ट्रांसफॉर्म से विद the selection marker या एंटीबायोटिक मार्कर। जनरली क्या यूज करते हैं, एंटीबायोटिक मार्कर यूज करते हैं फॉर the selection. Now उसके बाद the fourth process is screening. Recombinant को सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे स्क्रीनेबल मार्कर। स्क्रीनेबल में जनरली जो यूज करते हैं वो दो होते हैं, या तो लैग जेड यूज होते हैं ब्लू व्हाइट स्क्रीनिंग, या GFP use होता है, ग्रीन फ्लोरेसेंस प्रोटीन। मीडिया में डिवाइड करवाएंगे।
हे गाइस, होप कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो जरूर बेल आइकॉन पर दबाइए और सब्सक्राइब करिए इस चैनल को, लाइक करिए इस वीडियो को और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। कमेंट बॉक्स में मैं और मेरी पूरी टीम आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा तत्पर रहेगी। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कई सारे और कॉन्सेप्ट्स के लेके जुड़ा रहूंगा मैं आपके साथ। So please till then take care and bye bye.